हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। ठीक है, तो ये वीडियो जो है आपका biosphere से रिलेटेड है, जो कि ये बीएससी सेकेंड ईयर students के लिए है। और सिर्फ बीएससी सेकेंड ईयर स्टूडेंट के लिए ही नहीं, बल्कि जो प्रिपरेशन करने वाले बच्चे हैं उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। ये ecology चैप्टर से रिलेट कर रहा है और हमने जो है ये जो है ये जो कंटिन्यू कर रहे हैं, इसमें कुछ पार्ट ये biosphere के बचे हुए थे। पिछली वीडियो में biosphere के बारे में बताए थे, तो biosphere से कुछ पार्ट यहाँ पर बचे हुए, कुछ चीज़ें यहाँ पर आपकी बची रह गई थी, जिसको यहाँ पर हम कंटिन्यू कर रहे हैं, कंटिन्यू कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने आपको पिछली वीडियो में कुछ रिपीट कर देना चाहते हैं कि पिछली वीडियो में आपको हाइड्रोस्फीयर के बारे में बताए थे कि हाइड्रोस्फीयर क्या होता है। Hydrosphere supplies water and activity actively participate in hydrological cycle. जो हाइड्रोस्फीयर है ये हाइड्रोलॉजिकल साइकिल में एक एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, यानी कि ये सप्लाई, वाटर को सप्लाई भी करता है और एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है किसमें, हाइड्रोलॉजिकल साइकिल। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल कहने का मतलब जो जल चक्र होता है, ठीक है, इसी को हिंदी है जल चक्र। इसमें जो है ये वाटर, जल चक्र के दौरान जो है सभी वाइटल एक्टिविटी जितनी होती है उसमें वाटर का सप्लाई होता है। ठीक है, Water is considered as elixir of life as no life is possible without water. Elixir of life कहने का क्या मतलब है कि no life is possible without water, पानी के बिना कोई भी लाइफ पॉसिबल नहीं है। ठीक है, इसका मतलब क्या है कि एलिक्सर ऑफ लाइफ, ठीक है, इसको हम क्या कह सकते हैं, एलिक्सर ऑफ लाइफ है। इसके बाद हमने और भी बताया था कि biosphere में जो आपका सेकेंड पार्ट है वो है लिथोस्फीयर। आपका हाइड्रोस्फीयर हो गया, लिथोस्फीयर, इसके बाद आपका आ जाएगा क्या, एटमॉस्फेयर। ठीक है, तो लिथोस्फीयर के बारे में बताना चाहेंगे ये क्या है lithosphere. Lithosphere contributes wide varieties of organ inorganic substance and minerals required for synthesis of building blocks of protoplasm. Lithosphere के अंतर्गत वे सारी चीज़ें आएंगी या लिथोस्फीयर किसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है, एक बहुत बड़ा रोल अदा करता है किसमें, organic substance and mineral required. जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं या मिनरल, मिनरल्स जो रिक्वायर्ड होते हैं किसके लिए, building blocks of protoplasm. Protoplasm को बनाने के लिए जो सब्सटेंस, यानी कि कौन से सब्सटेंस, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस और जो मिनरल रिक्वायर्ड होते हैं प्रोटोप्लाज्म को बनाने के, बनाने के लिए या प्रोटोप्लाज्म को क्रिएट करने के लिए वो सब ये सारे सब्सटेंस किसमें आते हैं, सब्सटेंस और मिनरल्स जो होते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस या मिनरल्स जो होते हैं किसके अंतर्गत आते हैं, लिथोस्फीयर के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पार्ट जो आपका हमारा लास्ट है, biosphere का लास्ट पार्ट जो है ये है एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर के आप बारे में आप सभी लोग सुने होंगे, या हम बताना चाहेंगे एटमॉस्फेयर जो होता है वो biosphere में किस तरीके से रोल करता है, ठीक है। The atmosphere is the source of oxygen, nitrogen and carbon dioxide. इस प्रकार से हम ये भी कह सकते हैं कि जो एटमॉस्फेयर होते हैं इसमें जो है ये एटमॉस्फेयर हमारा गैसियस रीजन भी हो सकता है, ठीक है, गैसियस रीजन भी होता है, हो सकता नहीं होता है। The atmosphere is the source of oxygen. ये एटमॉस्फेयर जो है ये किसका सोर्स है, मतलब क्या क्या चीज़ें इसमें पाया जाता है एटमॉस्फेयर में, oxygen, nitrogen and carbon dioxide, ठीक है। तो नाइट्रो ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड इस किस ये सारी चीज़ें किस फॉर्म में होंगे एटमॉस्फेयर में, गैसियस फॉर्म में होंगे, ठीक है। All these inorganic substance, all these inorganic substance are used for the construction and maintenance of living matter. जितने भी इनऑर्गेनिक सब्सटेंस होते हैं इनका उपयोग, इनका use construction and maintenance of living matter या लिविंग मैटर को कंस्ट्रक्शन और इसका मेंटेनेंस करने के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर हम हाइड्रोस्फीयर के बारे में फिर से हम कम्प्लीटली डिटेल कर देना चाहते हैं, ठीक है, कि हाइड्रोस्फीयर क्या होता है, इसमें क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, कहाँ कहाँ ये रोल कर सकता है, ठीक है, इसके बारे में आपको बताना चाहेंगे, ठीक है। तो ये है हाइड्रोस्फीयर। हाइड्रोस्फीयर कहने का, हाइड्रो मीन्स क्या होता है, वाटर, ठीक है। तो हाइड्रो का कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर सभी कंपोनेंट कैसे होंगे, सब वाटर, वाटर की ही हर जगह बात किया जाएगा। तो यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं हाइड्रोस्फीयर के बारे में। Water is an ideal solvent. Water जो है यह एक आइडियल सॉल्वेंट है। इट हैज़ न्यूट्रल पीएच. इसका जो पीएच है वो न्यूट्रल हो जाता है अगर यह वाटर कैसा हो, प्योर हो। It is the most important component, it is the most important component of protoplasm. Protoplasm का ये सबसे महत्वपूर्ण कंपोनेंट माना गया है। क्या चीज, वाटर। वाटर को प्रोटोप्लाज्म का एक इम्पोर्टेंट कंपोनेंट माना गया है। It occurs in atmosphere, lithosphere and hydrosphere. और ये वाटर जो है हर जगह अवेलेबल है, तीनों biosphere के तीनों तीनों स्फेयर, तीनों स्फेयर में पाया गया है ये। कौन कौन से में, कौन कौन से स्फेयर में, एटमॉस्फेयर में भी वाटर है, लिथोस्फेयर में भी है और हाइड्रोस्फीयर में तो है ही। इन वेपर और लिक्विड फॉर्म, तो कहीं ये वेपर के रूप में है, वेपर यानी कि वाष्प के रूप में है, या फिर कहीं लिक्विड फॉर्म में ये पाया गया। About 73% of earth surface is occupied by hydrosphere.
अर्थ का 73 पोर्शन जो है, 73 पार्ट जो है वो, वो 73 पार्ट में अर्थ के क्या पाया गया है, क्या पाया जाता है, हाइड्रोस्फीयर पाया जाता है। विच फॉर्म्स द मेराइन, जिसमें मेराइन, अ, बनते हैं या मेराइन होते हैं। एंड फ्रेश वाटर रिसोर्सेज, कुछ fresh water resource of the earth, earth पर कुछ फ्रेश वाटर रिसोर्सेज और मेराइन में, अ, ये, अ, जो सब हाइड्रोस्फीयर के अंतर्गत आएँगे। In marine environment water is highly saline, ठीक है, या हाईली सेलाइन कहने का मतलब साल्टी वाटर होता है मेराइन, मेराइन वाटर जो होता है। तो जो मेराइन इन्वायरमेंट होता है वाटर का, वो कैसा होता है, हाईली सैलिनिटी होता है। But in fresh water contain impurities, लेकिन जो फ्रेश वा-, फ्रेश वाटर होता है और कंटामिनेंट्स या impurities, but in fresh waters contain impurities और contaminants of various ions, minerals and metals. जबकि जो फ्रेश वाटर है इसमें, अ, क्या कंटेन करते हैं, जो फ्रेश वाटर होते हैं ये कुछ इम्प्योरिटीज कंटेन करते हैं या कंटामिनेंट्स कुछ, अ, कंटेन करते हैं ऑफ वेरियस आयंस, जैसे कि बहुत सारे आयंस, मिनरल्स और मेटल्स, ठीक है। तो मेराइन वाटर कैसा हो गया हमारा, मेराइन एनवायरनमेंट में जो, अ, पाया जाने वाला वाटर वो कैसा होगा, हाईली सैलिनिटी हो गया, हाईली सैलाइन हो गया। लेकिन जो फ्रेश वाटर होते हैं ये कुछ इम्प्योरिटीज कंटेन करते हैं ऑफ वेरियस, किस किस रूप में इनकी इम्प्योरिटीज होते हैं, कुछ आयंस होंगे, कुछ मिनरल्स होंगे और कुछ यहाँ पे मेटल्स होंगे, ठीक है। अब देखते हैं कौन-कौन से यहाँ पर आयन, मिनरल्स या फिर मेटल्स हैं, इसके बारे में भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कौन-कौन से यहाँ पर, अ, मिनरल्स, आयंस या मेटल्स हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि जैसे यहाँ पर, अ, है सच एज सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, क्लोरीन हो गया, सल्फेट हो गया, कार्बोनेट हो गया, कार्बोनिक एसिड हो गया, कार्बोनिक अम्ल हो गए या एसिड हो सकते हैं, और नाइट्रेट हो गए, फास्फेट हो गए, एक्सेट्रा, ठीक है। इन आयनिक फॉर्म की अगर बात किया जाए तो कुछ आयनिक फॉर्म्स में भी हो जाते होते हैं, जैसे कि आयरन हो गया, मैग्नीज हो गया, ठीक है, silica as minerals and dissolve gases, और कुछ जो है डिजॉल्व गैसेस भी होती हैं with little amount of organic matter, और कुछ लिटिल अमाउंट में, ठीक है, with little amount of organic matter, कुछ, कुछ थोड़ी मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर के साथ जो है ये आयंस, मिनरल्स और मेटल्स, यानी कि कहने का मतलब ये है कि जो हाइड्रोस्फीयर है इसमें कुछ जो आयंस, मिनरल्स या मेटल्स पाए जाते हैं वो इस प्रकार से यहाँ पर है, और कुछ इसमें जो है ऑर्गेनिक मैटर भी सस्पेंडेड फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोस्फीयर में कुछ ऑर्गेनिक सबस्टेंस भी सस्पेंडेड फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर हम देखेंगे फर्दर जो हाइड्रोस्फीयर है, यहाँ पर कुछ ग्राफिकल ग्राफिकल चीज़ें भी हमने बताया है कि हाइड्रोस्फीयर में क्या-क्या चीज़ें और भी आ सकती हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान से कंसंट्रेट माइंड से देखिएगा और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो ये वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंडों में आप इसको शेयर करिए, लाइक करिए। और अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट सेक्शन में जा करके, कमेंट बॉक्स में जा करके अपने कमेंट्स को लिख सकते हैं, हम आपके सभी सवालों का जवाब देंगे, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे, हाइड्रोस्फीयर के बारे में जानते हैं। ये है हमारा हाइड्रोस्फीयर, ठीक है। अब हाइड्रोस्फीयर देखिए किसमें, कितने पार्ट में डिवाइड है, टू पार्ट में डिवाइड है, ठीक है। अगर आपको ठीक लगे तो ये इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। पूरी स्क्रीन पर आ रहा होगा ये भी, ये आपका चार्ट पूरा, तो इसको आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आप कहीं पर नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हाइड्रोस्फीयर है। हाइड्रोस्फीयर देखिए किस कितने पार्ट में डिवाइड है, टू पार्ट में डिवाइड है। कौन कौन सा, मेराइन वाटर रिसोर्सेस और fresh water resources, marine water resources और फ्रेश वाटर रिसोर्सेज, ठीक है। तो दोनों किस में आ जाएंगे, हाइड्रोस्फीयर। जैसे कि हमने कहा कि अर्थ पर 73% क्या होता है, 73% जो अर्थ का होता है ये किससे घिरा हुआ होता है, वाटर से, ठीक है। तो मेराइन वाटर रिसोर्सेस हो गए और फ्रेश वाटर रिसोर्सेस हो गए, ठीक है, टू पार्ट में डिवाइड है। फर्दर हम यहाँ पर देखेंगे जो फ्रेश वाटर रिसोर्स है ये फर्दर, फर्दर जो है यहाँ पर डिवाइड है टू पार्ट में, एक है लेंटिक वाटर्स, एक है लोटिक वाटर्स, ठीक है। लेंटिक वाटर्स को हम स्टेगनेंट वाटर भी कह सकते हैं और लोटिक वाटर्स को हम फ्लोइंग वाटर भी कह सकते हैं। स्टेगनेंट वाटर कहने का क्या मतलब है, जिसमें वाटर रन ना कर रहा हो, जिसमें पानी का बहाव या वाटर का बहाव ना हो, ऐसे वाटर को हम लेंटिक वाटर के अंतर्गत रखेंगे या लेंटिक वाटर बोलेंगे। और ऐसा वाटर जिसमें वाटर का फ्लोइंग हो रहा हो, यानी वाटर फ्लो कर रहा हो, बह रहा हो, ठीक है, तो ऐसे वाटर को हम किसके अंतर्गत रख सकते हैं, ऐसे वाटर को क्या बोल सकते हैं, लोटिक वाटर्स कह सकते हैं। अब बात करते हैं लेंटिक वाटर्स की। लेंटिक वाटर्स क्या है, तो लेंटिक वाटर्स है, यहाँ पर हम देखेंगे जो लेंटिक वाटर्स है, ये लेंटिक वाटर्स को हम क्या बोला हमने, स्टेगनेंट वाटर, यानी कि स्थिर वाटर भी इसको कह सकते हैं, जो कि जिसमें कोई भी फ्लोइंग ना हो रही हो। यह फर्दर डिवाइड है तीन पार्ट में, कौन कौन सा, यहाँ पर lakes, ponds and pools. Lakes आपने देखा होगा, इसके बाद फिर आप देख सकते हैं पॉन्ड भी आप अड़ोस पड़ोस में अपने नाइबर्स में देख सकते हैं, अपने पड़ोस में देख सकते हैं या अपने आसपास भी देख सकते हैं कि जो पॉन्ड का वाटर होता है, लेक का वाटर, जो पूल का वाटर होता है वो कैसा होता है, स्टेगनेंट होता है, यानी कि लेंटिक होता है, यानी कि स्थिर होता है, कहने का मतलब ये है।
तो यहाँ पर इसके बाद देख सकते हैं जो लेक है तो ये सब इसमें आ जाएँगे, लेक्स, पॉन्ड्स, पूल्स, ये सारे वाटर किसमें आ जाएँगे, लेंटिक वाटर में आ जाएँगे। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर जो लेक्स है फर्दर डिवाइडेड डिवाइडेड है इन टू पार्ट्स में, कौन कौन सा, ओलिगोट्रॉफिक लेक और यूट्रॉफिक लेक्स, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं जो लेंटिक वाटर है, लेंटिक वाटर की बात करेंगे। जो लेंटिक वाटर है फ्लोइंग वाटर होता है। तो फ्लोइंग वाटर आप सभी लोग देखे होंगे, सभी लोग जानते हैं कि जिसमें पानी का बहाव हो रहा हो, जैसे कि स्ट्रीम्स हो गए, रिवर्स हो गए, रिवलेट्स हो गए, ठीक है। तो रिवर्स यहाँ पर आप बेस्ट एग्जांपल आप यहाँ पर जान सकते हैं कि रिवर को आप सभी लोगों ने देखा है कि जो नदियों में पानी होता है, यानी कि जो रिवर्स में वाटर होता है वो उसको आपने बहते हुए देखा है। तो कहने का मतलब क्या है कि जिस वाटर में जिस जो वाटर फ्लो कर रहा हो, यानी कि फ्लोइंग फ्लोइंग कर रहा हो, बह जिसमें जिस वाटर में बहाव हो, ऐसे वाटर को हम लोटिक वाटर के अंतर्गत रखते हैं या फिर फ्लोइंग वाटर के अंतर्गत रखते हैं। क्लियर है? तो आज के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएँगे, जैसे कि बता, क्या बताएँगे, जैसे कि हमने आज आपको बता दिया कि ये हाइड्रोस्फीयर है, ठीक है। हाइड्रोस्फीयर को आपने कम्प्लीटली में कंप्लीट रूप से अब आप जान गए हैं, ठीक है। कंप्लीट रूप से अब आप हाइड्रोस्फीयर को जान गए हैं। तो हाइड्रोस्फीयर के बाद आपका क्या आ जाएगा, लिथोस्फीयर को हम बताएँगे। इसके बाद देन हम आपको क्या डिटेल करेंगे, एटमॉस्फेयर, ठीक है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और ये वीडियो सभी बच्चों के लिए इम्पॉर्टेंट है जो तैयारी कर रहे हैं। जैसे कि अब जीआईसी का फॉर्म आ गया है, तो जीआईसी में जो आपका ecology से रिलेटेड biosphere से जो क्वेश्चंस होंगे, अगर आप इस टॉपिक को अगर पढ़ लेंगे तो यहाँ से आपके दो से तीन नंबर के क्वेश्चन यहाँ से आपको मिल सकते हैं, ठीक है। तो आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर कोई क्वेरी हो, कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में जा कर, कमेंट बॉक्स में जा करके वहाँ पर आप अपने क्वेश्चन को लिख करके भेज सकते हैं, ठीक है। इसके बाद फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में आपको हमने बता दिया कि हम आपको लिथोस्फीयर और एटमॉस्फेयर के बारे में बताएँगे, ठीक है। Thank thank you for watching.